मैं खेत पर कुछ नया करने के बारे में सोच रहा था शायद एक ऐसी फसल जो जल्दी हो और कुछ विविद्धा जोड़ती हो। क्या आपके पास कोई आइडिया है डॉक्टर साहब जी? क्या आपने माइक्रो ग्रीन्स पर विचार किया है? माइक्रो ग्रीन्स अनाज, सबजी, जड़ी बूटियों के बीच से तैयार होने वाली मुलायम पत्तियों को कहते हैं। इनकी ओसतन लंबाई 2-4 इंच होती है और 1-2 सपता में तैयार हो जाता है। माइक्रो ग्रीन और स्प्राउट्स दोनों एक दूसरे में भिन हैं। माइक्रो ग्रीन में मुलायम पत्ते के साथ तना भी खाया जाता है। माइक्रो ग्रीन खाने से क्या फायदे होते हैं डॉक्तर साहब? माइक्रो ग्रीन में सामान्य फसलों की तुलना में 40 गुना अधिक पॉष्टिक तत्व पाये जाते हैं शोध के अनुसार, ब्रोकली माइक्रो ग्रीन में सलफोराफेन की अधिक मात्रा होने के कारण कैंसर जैसी बड़ी बीमारी की रोख थाम के लिए लाब दायक है माइक्रो ग्रीन वजन को नियंतरित कर मानसिक वर्शारीरिक रूप से स्वास्त रहने में सहायता करते हैं माइक्रो ग्रीन में भरपूर मात्रा में विटामिन A, C, E, K और अंटी आक्सीडेंट पाये जाते हैं दिल्चस्प लगता है, लेकिन माइक्रो ग्रीन्स क्यों? आज कल माइक्रो ग्रीन्स बेबी ग्रीन्स को सुपर फूर्ट के रूप में उगाया जाता है जैसा कि मैं आपको बताया ये पौश्टिक तत्वों वे अंटी आक्सीडेंट के प्रमुक स्ट्रोथ हैं इसे उगाने के लिए कम जगर की आवश्यक्ता एवं किसानों की आई बढ़ाने का अच्छा विकल्प हो सकता है क्या उन्हें विक्सित करना कठिन है? मैं सामान्य फसलों का आदी हूँ बिल्कुल नहीं, वास्तव में, माइक्रो ग्रीन्स उगाने में सबसे आसान फसलों में से एक है वे ट्रे या कंटेनर में पनपते हैं और आप उन्हें घर के अंदर या बाहर उगा सकते हैं वे उन किसानों के लिए बिल्कुल उपयुक्त हैं जो कठिन कठिन काम करने की बजाए विविद्ता लाना चाहते हैं माइक्रो ग्रीन्स को ग्रोइंग मीडियम में उगाया जाता है और इनका सिर्फ मिट्टी के उपर वाला भाग ही खाया जाता है जबकि स्प्राउट्स को बिना किसी ग्रोइंग मीडिया के उगाया जाता है और सभी अनकुरिद भाग खाये जाते हैं माइक्रो ग्रीन को उगाने के लिए कम देख भाल, धूप, पानी, रोशनी और खाद की जरूरत पढ़ती है कीट्व बीमारी से नुकसान एवं वर्षा या सूखे से फसले बरबाद हो सकती है जबकि माइक्रो ग्रीन जल्दी तयार हो जाते हैं और इनमें नुकसान भी कम होता है किसी कारणवश यदि यह खराब हो जाए तो कुछ ही दिनों में दोबारा उगाना संभव है माइक्रो ग्रीन में सारे पौश्टिक तत्व पाय जाते हैं इसे कम लागत में उगा कर आए बढ़ा सकते हैं डॉक्टर साहब जी माइक्रो ग्रीन उगाने के लिए हमें क्या क्या संसादन चाहिए Growing container, micro green को चौड़े container, plastic growing tray जिसमें जल निकास के लिए छिद्र हो ओगा सकते हैं Growing medium, micro green लगाने के लिए मिट्टी में जैविक खाद और रेद डाल कर मिश्रन प्रयोग में लाएं मिट्टी के अलावा को कोपिट, वर्गी क्यूलाइट वर परलाइट मिश्रन प्रयोग में लाया जाता है Beej, micro greens के उच्च उत्पादन के लिए जैविक बीजों का उप्योग करना बहतर रहता है Spray bottle या can, बीजाई के बाद मिट्टी में नमी बनाए रखने के लिए पानी का छिरकाव Spray bottle से करना चाहिए Gardening चाकू या कैंची, micro greens को काटने के लिए तेज ब्लेड या चाकू या gardening कैंची की आवश्यक्ता होती है माइक्रो ग्रीन उगाने की विधी आप विस्तार से हमें बताएंगे डॉक्टर सहब जी Growing tray पूरी तरह की डानुरहित होना चाहिए Growing tray में 2-3 इंच पॉटिंग मिश्रन डालें बीज को बराबर दूरी पर घने रूप में छिड़क दें अब बीज के उपर थोड़ी सी मिट्टी की परत बिचा दें और हलके हाथों से थप थपा लें पानी का स्प्रे करें ताकि नमी बनी रहें Growing tray को 2-3 दिनों के लिए प्लास्टिक बैग या रैपर से धक कर रखें ताकि बीज अच्छे से अनकुरित हो जाएं शुरुआत के दिनों में बीजों को प्रकाश की जरुरत नहीं होती है मिट्टी सुखने लगे तो स्प्रे से हलका पानी दें बीज अनकुरित होने पर प्लास्टिक रैप हटा दें ट्रे को ऐसी जगह रखें जहां प्रति दिन कम से कम 3-4 घंटे धूप मिल सके जब माइक्रो ग्रीन्स में टू लीफ आ जाएं और लंबाई 4 इंच के हो जाएं तो कैची से मिट्टी के उपर का हिस्सा काट लें माइक्रो ग्रीन्स को तयार होने में 1-2 हफते का समय लगता है माइक्रो ग्रीन सूप, सलाद सेंडविच में प्रयोग कर सकते हैं लेकिन क्या लोग उन्हें खरी देगे? क्या वे मांग में हैं, डॉक्टर साहब जी? बिल्कुल, माइक्रो ग्रीन्स की मांग बढ़ रही है, खासकर स्वास्थे के प्रती जाग्रूप भोगताओं और शेफों के बीच रेस्तरा अक्सर अपने व्यंजनों को बहतर बनाने के लिए इंताजा, जीवन्त साग सब्जियों के लिए प्रीमियम का भुपतान करते हैं स्थिर्ता के बारे में क्या? मैं अपनी क्रिशी पध्धतियों को अधिक पर्यावरन अनुकूल बनाने का प्रयास कर रहा हूँ माइक्रो ग्रीन से एक स्थाई विकल्प है, परिपक पौधों की तुलना में इन्हें कम पानी और जगह की आवश्यक्ता होती है आप न्यून्तम पर्यावरन ये प्रभाव के साथ अधिक्तम उत्पादन कर रहे हैं ठीक है, आपने मुझे आश्वस्त कर लिया है डॉक्टर साहब, मैं कैसे शुरू करूँन, कोई विशेश किस्म जो आप सुझाएंगे कोई ध्यान रखने योग ये बाते हैं, आप बताना चाहेंगे डॉक्टर साहब माइक्रो ग्रीन काटने के बाद दो दिनों के भीतर प्रयोग कर लें, अन्यता पोशक तत्वा कम होने लगता है और करवापन आ जाता है माइक्रो ग्रीन को पानी में डाल कर फ्रिज में रखने से एक हफ़ते तक इस्तेमाल कर सकते हैं इस पर मेरी आखे खोलने के लिए धन्यवाद, डॉक्टर साहब, यहां खेत में माइक्रो ग्रीन से भरपूर भविश्य है मुझे यकीन है कि आपके माइक्रो ग्रीन स्फलेंगे फूलेंगे और पोशन और आर्थिक लाब दोनों लाएंगे क्रिशी से संबंधित जानकारी बढ़ाने के लिए क्रिशी ग्यान चैनल देखते रहें